Hello friends, DK Sinha this side. Week की समाप्ति हो गई और सैटरडे का दिन आ गया, तो चलिए करते हैं इंडियन stock market की आने वाले वीक में क्या संभावना है उसके लिए technical analysis. लास्ट वीक में nifty 50 ने एक और नया ऑल टाइम हाई बनाया। अब क्या संभावनाएं नजर आ रही हैं मार्केट में, इसकी एनालिसिस करेंगे और support and resistance लेवल क्या हो सकते हैं nifty में, bank nifty में और Finance Nifty में, fin nifty. तो दोस्तों वीडियो को अभी से लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए नोटिफिकेशन के लिए, ताकि आप हमेशा अपडेटेड रहें। चलिए इस एनालिसिस की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले ब्रॉड मार्केट का एक आउटलुक लेते हैं कि लास्ट वीक जो समाप्त हुआ उसमें ब्रॉड मार्केट ने कैसा परफॉर्मेंस किया। तो अगर फाइनेंशियल्स को देखें तो वन परसेंट की तेजी देखी गई वीक ऑन वीक बेसिस में। वहीं IT sector में गिरावट थी वन पॉइंट वन टू परसेंट की और एफएमसीजी सेक्टर वन पॉइंट फाइव थ्री परसेंट की तेजी में था और ऑयल एंड गैस सेक्टर में काफी दिनों के बाद गिरावट दर्ज की गई, लेकिन वो गिरावट बहुत सीवियर नहीं थी, पॉइंट एट थ्री परसेंट की केवल गिरावट थी। मिड कैप इंडेक्स 50 स्टॉक्स का जो इंडेक्स है उसे देखें तो मार्जिनली बुलिश था पॉइंट वन नाइन परसेंट से। वहीं स्मॉल कैप स्टॉक्स जो 50 स्टॉक्स का है उसमें मार्जिनली गिरावट दर्ज की गई पॉइंट थ्री वन परसेंट की। तो ब्रॉडर मार्केट में जो मूव था वो साइडवेज टू बुलिश टोन में नजर आया। अगर फ्रंटलाइन इंडेक्स की बात करें तो nifty 50 बुलिश था पॉइंट सेवन एट परसेंट से, वहीं bank nifty भी बुलिश था पॉइंट नाइन टू परसेंट से। अब bank nifty के तो जो मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं private banks and PSU banks, तो प्राइवेट बैंक्स बहुत दिनों के बाद उन्होंने पब्लिक सेक्टर बैंक्स को आउट परफॉर्म किया लास्ट वीक में, और प्राइवेट बैंक्स इस तरह से बुलिश थे पॉइंट एट टू परसेंट से, वहीं पब्लिक सेक्टर बैंक्स में गिरावट थी पॉइंट एट थ्री परसेंट से। लास्ट वीक में मार्केट का सेंटिमेंट्स क्या था, मार्केट का मूड क्या था, अब ये जानने की कोशिश करते हैं। तो market mood index जो nifty 50 के प्रति फियर एंड ग्रीड एस्पेक्ट्स को इंडिकेट करता है, उसका जब मार्केट में क्लोजिंग हुई तो रीडिंग थी 40.39। इसका तात्पर्य है कि वो फियर जोन में है और एक वीक पहले वो 31.24 की रीडिंग दिखा रहा था। इसका मतलब वो fear zone and extreme fear zone की बॉर्डर पे था। तो मार्केट के सेंटिमेंट्स में ओवर दी पास्ट वीक इंप्रूवमेंट जरूर आया है। तो चलिए बढ़ते हैं स्ट्रेट अवे प्राइस चार्ट में और technical analysis की शुरुआत करते
Willing to succeed in the stock market? Join DK's Diamond Club channel membership for fundamental and technical analysis. Learn strategies and risk management to stay ahead of the curve. Join now and attend our weekly meetings every Sunday.
हैं। अब हम देख रहे हैं nifty 50 इंडेक्स के वीकली प्राइस चार्ट। इस इंडेक्स की जो क्लोजिंग हुई वो हुई 22,212.7 पे, और इस तरह से ये 0.78% की तेजी के साथ में बंद हुआ। अब यहाँ पे price action को समझते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये एक मासिव इंपल्सिव वेव थी, इसके बाद में ये करेक्शन हुआ और करेक्शन के बाद फिर ये प्राइस ऊपर जा रही है। सिग्निफिकेंट बात क्या है कि ये लेवल जो था, आप देखिए प्राइस का कई वीक तक रिजेक्शन हुआ, लेकिन लास्ट वीक में इस लेवल का ब्रेकआउट हुआ। और लास्ट वीक की कैंडल को क्लोजली देखें ताकि हम मार्केट की साइकोलॉजी को समझ सकें, तो बेयर्स ने भरपूर कोशिश की है प्राइस को नीचे लाने में, और इसीलिए इस कैंडल में, लास्ट वीक की कैंडल में लार्ज लोअर शैडो का फॉर्मेशन हुआ है। और इस तरह से nifty ने लास्ट वीक में 22,297.5 का ऑल टाइम हाई बनाया, लेकिन प्राइस थोड़ा सा रिजेक्ट हो गई। तो इसके तात्पर्य क्या हुआ कि अगले वीक में हमें चाहिए फॉलो थ्रू 22,297.5 का, ताकि अपसाइड मोमेंटम बिल्ड हो सके। तो डाउन साइड में अगर हम देखें तो यहाँ पे जो प्राइस का रेजिस्टेंस था, मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस है, तो ये तो एक इमीडिएट सपोर्ट है और वो सपोर्ट आ रहा है 22,000 पे। और इसके बाद नीचे देखें तो इस लेवल पे, तो ये जो प्रायर वीक की कैंडल है इसकी ओपनिंग है, इसकी ओपनिंग है 21,800। तो इसका मतलब 21,800, तो ये कैंडल जो है प्रायर वीक की कैंडल, इस कैंडल का बॉडी का जो एंटायर रेंज है ये डिमांड एरिया के रूप में काम करने की संभावना है। अब बढ़ते हैं मोमेंटम इंडिकेटर को चेक करते हैं। तो मोमेंटम इंडिकेटर हमें क्या दिखा रहा है, हम आरएसआई को देखेंगे। तो आरएसआई करंटली 72.59 पे है वीकली चार्ट में। सिग्निफिकेंट बात क्या है कि यहाँ पर जो स्विंग बनाया था इसने, इसके ऊपर में आरएसआई जा चुका है, तो इसका मतलब 60 के लेवल के ऊपर में बुलिश स्विंग ब्रेकआउट हुआ है। तो इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों कि इस लेवल में जो आरएसआई की वैल्यू थी उससे हायर आरएसआई की वैल्यू है, तो मोमेंटम तो बिल्ड हुआ है। अब चढ़ते हैं डेली प्राइस चार्ट में ताकि रीसेंट price action को समझ सकें। यहाँ पे गौर से देखें, तो यहाँ पर एक कप एंड हैंडल पैटर्न बना है जिसका यहाँ पर ब्रेकआउट हो चुका है। तो अब अपसाइड में सिंस ऑल टाइम हाई पर nifty 50 ट्रेड हो रहा है, तो कोई प्राइस एक्शन के आधार पे तो रेजिस्टेंस है नहीं। तो पहले तो हम टारगेट निकालते हैं कि इस कप एंड हैंडल पैटर्न का टारगेट क्या निकलता है। तो आप देखिए इसका टारगेट करीब आता है 22,684 के आसपास, मतलब 22,700 तक जाने की तैयारी nifty 50 कर रहा है। अब ये तो टारगेट हमने निकाला कप एंड हैंडल पैटर्न के अनुसार। अब यहाँ पे ध्यान से देखें तो एक ये वेल डिफाइंड इंपल्सिव वेव है और उसके बाद में ये करेक्शन हुआ और फिर ये प्राइस अपसाइड मूव कर रही है और लास्ट ट्रेडिंग सेशन में थोड़ी सी गिरावट है, लेकिन कोई बेरिश कैंडलस्टिक पैटर्न नहीं बना है। और उसके पहले वाले दिन मैंने 22 फरवरी की कैंडल का जो लार्ज लोअर शेडो है उसने EMA 21 पे सपोर्ट लिया है। तो इसका तात्पर्य है कि जो डिमांड एरिया हमने चर्चा की जहाँ पर EMA 21 और वॉल्यूम वेटेड मूविंग एवरेज का भी कॉन्फ्लुएंस है, ये एक अच्छा डिमांड एरिया नजर आ रहा है nifty 50। अब जैसा मैंने बोला कि ये एक वेल डिफाइंड इंपल्सिव वेव है, अगर इसके हिसाब से हम टारगेट को प्रोजेक्ट करें तो फिर क्या संभावनाएँ नजर आ रही हैं। चलिए इसको हम टारगेट को प्रोजेक्ट करते हैं वेव एनालिसिस के अनुसार। तो यहाँ पर देखिए ये आता है 127.2% एक्सपांशन आता है 22,437.38 के आसपास। तो हम बोल सकते हैं कि आने वाले वीक में 22,450 से लेके 22,500 का जो लेवल है वो इमीडिएट सप्लाई जोन होगा या टारगेट बोल सकते हैं। और डाउन साइड में 21,800 से 22,000 एक सपोर्ट के रूप में काम करेगा। इनफैक्ट 22,000 भी एक अच्छा सपोर्ट है क्योंकि यहाँ आइलैंड का फॉर्मेशन हुआ था। ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है सपोर्ट, यहाँ प्राइस का रिजेक्शन है, प्राइस का रिजेक्शन होकर शूटिंग स्टार है, तो ये लेवल एक सिग्निफिकेंट सपोर्ट है। तो चलिए अब बढ़ते हैं सीधा bank nifty के प्राइस चार्ट में ताकि उसकी technical analysis हम कर सकें। अब हम रेफर कर रहे हैं nifty बैंक इंडेक्स के वीकली प्राइस चार्ट को। तो यहाँ इस इंडेक्स की क्लोजिंग लास्ट वीक में हुई 46,811.75 और इस तरह से ये 0.92% की तेजी के साथ में बंद हुआ। अब मार्जिनली इसने nifty 50 को आउट परफॉर्म किया। अब प्राइस एक्शन को समझें, well defined impulsive wave, correction हुआ और करेक्शन के बाद यहाँ पे प्राइस ने सपोर्ट लिया और सपोर्ट लेने के बाद कई सप्ताह तक प्राइस ने ये जोन में कंसोलिडेट किया। ये बॉक्स टाइप का स्ट्रक्चर बन रहा था जिसका ब्रेकआउट जो है प्रायर वीक में हुआ, तो प्रायर वीक में हम इसकी चर्चा कर चुके हैं। अब उसका फॉलो थ्रू हुआ है, लेकिन लास्ट वीक की कैंडल की काफी बड़ी अपर शैडो है। इसका तात्पर्य है कि प्राइस का रिजेक्शन हुआ है। तो पहले हमें यह समझना होगा कि प्राइस का रिजेक्शन हुआ क्यों है। तो नीचे गिरने वाली वेव ये वाली थी, अगर हम इसकी रिट्रेसमेंट एनालिसिस करें तो प्राइस रिजेक्ट हुई है गोल्डन रेशियो से। 61.8% जो रिट्रेसमेंट लेवल है विद रिस्पेक्ट टू दिस गिरने वाली वेव का, वो एक रिजेक्शन के रूप में काम कर रहा है जो बहुत ऑब्वियस है। और 78.6% कहाँ है, वो 47,800 पर है। तो ब्रॉडर हम बोल सकते हैं ये जो जोन है 47,000 से जो इमीडिएट रेजिस्टेंस है से 47,800, ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया है, क्योंकि इस जगह पर ध्यान से देखें तो यहाँ पर ब्रेकडाउन हुआ था और ये लेवल प्राइस ने कंसोलिडेट किया था और ये लेवल इसीलिए रेजिस्टेंस भी है price action के अनुसार भी और रिट्रेसमेंट एनालिसिस के अनुसार भी। अब बढ़ते हैं डेली प्राइस चार्ट में और डेली प्राइस चार्ट में एक्शन को समझते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए डेली प्राइस चार्ट में इसने यहाँ डबल बॉटम का फॉर्मेशन किया है, क्योंकि bank Nifty short term basis पे डाउन ट्रेंड में आ गया था। अब इसके बाद यहाँ पर जब डबल बॉटम का फॉर्मेशन हुआ तो उसके बाद कई दिनों तक प्राइस ने यहाँ पे कंसोलिडेट किया और उसके बाद यहाँ ब्रेकआउट हुआ, फॉलो थ्रू हुआ। अब यहाँ पे गौर से देखें back to back candle stick का फॉर्मेशन, जैसे ही प्राइस इस कंसोलिडेशन बैंड के पास में पहुँची, लॉस ऑफ मोमेंटम नजर आ रहा है। पिछले तीन दिन के price action को देखें तो प्राइस में कोई बेरिश कैंडलस्टिक पैटर्न तो नहीं बना है, इनफैक्ट बुलिश पिन बार का फॉर्मेशन है। और वो कब है बुलिश पिन बार का फॉर्मेशन? 22 फरवरी को। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए ईएमए 21 ने ईएमए 55 को क्रॉस ओवर कर लिया है, तो शॉर्ट टर्म ट्रेंड जो अभी तक बेरिश था वो बुलिश हो गया है। इसका तात्पर्य क्या है कि ये जोन जहाँ पे बार बार प्राइस रिजेक्ट हो रही थी, ये रेजिस्टेंस एरिया था जो यहाँ पे बुलिश पिन बार बना, जिसने इंडिकेट किया कि वो अब सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है। तो यहाँ पे 46,000 से 46,200 जहाँ पे इंटरवेंशन है ईएमए 21 और ईएमए 55 का, वो सपोर्ट के रूप में काम करने की संभावना है bank nifty में अगले वीक में। और अगर उससे नीचे थोड़ा गिरा भी तो यहाँ पर देखिए एक अच्छा बहुत सपोर्ट है 45,700 के आसपास। और अपसाइड में जैसा हमने पहले भी बोला कि रिट्रेसमेंट एनालिसिस करें, यहाँ price action को देखें तो ये प्राइस ने मल्टीपल टाइम सपोर्ट लिया है, ये रेजिस्टेंस बना जो कॉन्फ्लुएंस था गोल्डन रेशियो का 47,000, तो 47,000 एक इमीडिएट रेजिस्टेंस है। अगर कोई कैंडल 47,000 के ऊपर में क्लोज हो जाती है तो फिर इसकी संभावना 47,800 तक जाने की बन जाएगी। तो चलिए बढ़ते हैं fin nifty के प्राइस चार्ट में और उसकी एनालिसिस करते हैं।
ये हम देख रहे हैं nifty फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर का इंडेक्स को वीकली टाइम फ्रेम। ये इंडेक्स लास्ट वीक में 20,677.1 पे क्लोज हुआ और इस तरह से ये वन परसेंट की तेजी के साथ में क्लोज हुआ वीक ऑन वीक बेसिस पे। अब इसको देखें टिपिकली तो ये टिपिकल एक राइजिंग प्राइस चैनल में ट्रेड हो रहा है, जहां पे अपर फाइबर एक रेजिस्टेंस के रूप में एक्ट कर रही है और लोअर फाइबर एक सपोर्ट के रूप में एक्ट कर रही है। प्राइस ने कई सप्ताह तक यहाँ कंसोलिडेट किया और पिछले वीक में इस कंसोलिडेशन बैंड के बाहर प्राइस आई है, तो इसका मतलब ट्रैक्शन रहा है। But at the same time हमें प्राइस का रिजेक्शन भी नजर आ रहा है, क्योंकि लास्ट वीक की कैंडल जो है उसका लार्ज अपर शैडो है। तो यहां पर भी हम एक रिट्रेसमेंट एनालिसिस कर सकते हैं। लास्ट गिरने वाली वेव ये है, तो इसको देखें तो यहां भी एग्जैक्टली प्राइस गोल्डन रेशियो 61.8% से रिजेक्ट हो रही है विथ रिस्पेक्ट टू ये प्रायर जो गिरने वाली वेव है उसके अनुसार। तो यहां पर भी हम देखें तो ट्वेंटी वन थाउजेंड एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस है जहां यहां प्राइस ने सपोर्ट लिया, यहां प्राइस ने सपोर्ट लिया। तो ये एंटायर बैंड जो है 21,000 से लेके 21,200 और 21,200 कोइंसाइड कहां कर रहा है 78.6% रिट्रेसमेंट लेवल से, जो कि एक डेरिवेटिव है गोल्डन रेशियो का। तो ये तो हो गया सप्लाई बैंड। अब ये जो कंसोलिडेशन बैंड है ये अपने आप में सपोर्ट के रूप में काम करेगा और लास्ट कैंडल जो कंसोलिडेशन बैंड की है उसका मीडियन। तो इस तरह से 20,300 से 20,500 का जोन जो है वो डिमांड एरिया के रूप में काम करेगा। अब बढ़ते हैं डेली प्राइस चार्ट में, तो यहाँ डेली प्राइस चार्ट में डबल बॉटम का फॉर्मेशन है और ये डबल बॉटम का अपेक्स था 20,818 पर, लेकिन देखिए उसके ऊपर में कैंडल कोई क्लोज नहीं हो पाई। अटेम्प्ट लिया उसने, यहाँ प्राइस रिजेक्ट हो गई, फिर यहाँ अटेम्प्ट लिया, प्राइस रिजेक्ट हो गई। तो जब तक कोई कैंडल 20,818 के ऊपर में क्लोज नहीं होती है, ये कंफर्मेशन नहीं होगा कि ये डबल बॉटम का ब्रेकआउट हुआ है। लेकिन एक बार कोई कैंडल 20,818 के ऊपर में क्लोज हो गई किसी भी दिन और उस कैंडल के हाई का फॉलो थ्रू हो गया, तो फिर निफ-, अ, fin nifty जो है वो 21,200 की यात्रा तय कर सकता। तो फाइनल कंक्लूजन है कि 20,300 से 20,500 एक सपोर्ट के रूप में काम करने की संभावना है, जबकि 21,000 से 21,200 का जो लेवल है वो एक सप्लाई जोन के रूप में काम करेगा और लेवल टू वॉच इज 20,818, जिसके ऊपर fin nifty की क्लोजिंग और उसके बाद फॉलो थ्रू होना अत्यंत आवश्यक। तो इस वीडियो में हमने की support and resistance लेवल की बात, क्या आप इन support and resistance level से सहमत हैं? तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट्स जरूर लिखिए। और अगर आपके अनुसार या price action analysis के अनुसार अगर आपको कोई और रेलेवेंट लेवल नजर आता है nifty में, bank nifty या fin nifty में, उसको भी कमेंट्स में जरूर लिखिएगा, ताकि हम इस चैनल को एक इंटरैक्टिव प्लेटफॉर्म बना सकें, ताकि आपस में संवाद करके हम बेहतर जानकारी मार्केट के बारे में प्राप्त कर सकें। देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे अति।